Hey guys, One Piece chapter 1114 आ चुका है। चैप्टर कंटिन्यू होता है पिछले चैप्टर से, जहां पर डॉक्टर वेगापंक ने ये रिवील कर दिया था कि One Piece वर्ल्ड डूबने वाला है और किसी को भी वेगापंक की इस बात पर बिलीव नहीं होता। नेवी एचक्यू में मरीन को समझ नहीं आ रहा है कि वेगापंक क्या बोल रहा है। मॉकटाउन के लोग वेगापंक की इस बात पर उसका मजाक उड़ा रहे हैं। वाटर सेवन जैसी सिटी के लिए भी ये बिलीव करना मुश्किल है। उन्हें लगता है कि अगर वेगापंक वाटर सेवन की डूबने की बात कहता तो समझ में भी आता, पर पूरा वर्ल्ड
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
फिशमैन आइलैंड के लोगों के लिए ये बात हजम करना भी मुश्किल है। इन्हीं के बीच एक ऐसा बंदा जो कि जानता है कि वेगापंक सच कह रहा है, और वो है डोफ्लामिंगो, जो कि इम्पेल डाउन में मैगलन से बात कर रहा है। वो पूछता है कि मैगलन क्या करेगा जब पूरा इम्पेल डाउन डूब जाएगा। मैगलन से पता चलता है कि सी लेवल एक मीटर ऊपर उठने से उसे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी। डोफ्लामिंगो मेंशन करता है कि अगर सी लेवल फाइव मीटर ऊपर उठ गया तो इस वर्ल्ड का काम तमाम हो जाएगा। वो मैगलन को रेडलैंड पर मूव होने की सजेस्ट करता है। वेगापंक जानता था कि उसकी बात को कोई भी बिलीव नहीं करेगा, जिसके लिए वो पहले से ही प्रिपेयर था। वेगापंक प्रिडिक्ट करता है कि इस रिकॉर्डिंग के कुछ दिनों बाद एक अर्थक्वेक आएगा जो पूरे वर्ल्ड को हिला के रख देगा, और ऐसा अर्थक्वेक सेम डे नोटिस भी किया गया था जिसने पूरे वर्ल्ड को इफेक्ट किया था, जिसके कारण सी लेवल एक मीटर भी बढ़ गया था। हमें बिग मॉम पायरेट स्मूदी और ब्लैक बेड पायरेट कुजान का भी रिएक्शन दिखाया गया है। कुजान की बॉडी बैंडेज से कवर है। इसकी यह हालत गार्प से फाइट के दौरान हुई थी। इस पैनल से यह अनुमान लगाया जा सकता है कि और ब्लैक बेड कमांडर्स की हालत कुछ सिमिलर ही होगी। हमें एक सिटी दिखाई जाती है जो कि लगभग डूब चुकी है। कई लोग बोट में बैठे हैं और कई लोग हाउस के फ्लोर पर चढ़े हुए हैं। वेगापंक आगे मेंशन करता है कि अर्थक्वेक कोई नेचुरल डिजास्टर नहीं है, इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है। वेगापंक का अर्थक्वेक प्रिडिक्ट करना लोगों को चौंका देता है कि वेगापंक जानता था कि एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक आने वाला है। लोग उसकी बात पर विश्वास करना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा भी हमें अकाइनो का रिएक्शन, जिसके पास कुछ शब्द नहीं है कहने को, सेलेस्टियल ड्रैगन का रिएक्शन जो कि वेगापंक के ब्रॉडकास्ट को बंद करना चाहते हैं, और वहीं सोल का रिएक्शन भी दिखाया गया है। हाँ, वही जायंट सोल। कुछ चैप्टर पहले ही पता चला था कि सोल ओहारा के इंसिडेंट में बच गया था और अब वो एल्बाफ पे है। वो वहाँ आराम से वेगापंक का मैसेज सुन रहा है और हंस रहा है। वहीं फाइव एल्डर्स अब भी ब्रॉडकास्ट स्नेल को ढूंढने में लगे हुए हैं। उनके साथ यॉर्क भी स्नेल को ढूंढ रही है। सैटन रॉबिन पर अटैक करता है, जिसे नामी के ग्रुप के सारे मेंबर सेव करते हैं। लिलिथ नामी ब्रुक और उसॉप सब सैटन पर अटैक करता है। सैटन पूरे ग्रुप को दूर फेंक देता है। रॉबिन उन्हें गिरने से सेव कर लेती है। वैसे भी सैटन वहाँ नामी के ग्रुप से फाइट करने नहीं आया था। वो उन सबको छोड़कर एक रूम की ओर जाता है, जहाँ पर उसे दिखता है पावर स्टेशन, मदर फ्लेम, एक ऐसी मशीन जिसमें वाटर है और उसके बीच में एक फ्लेम, एक एवर लास्टिंग एनर्जी सोर्स। इसे हम एटॉमिक बॉम्ब से कंपेयर कर सकते हैं जो कि इजीली वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर सकता है। इसीलिए वेगापंक मदर फ्लेम को अपने दो सिन में से एक सिन मानता है। वो ब्रॉडकास्ट की शुरुआत में बताता है कि उसने दो सिन कमिट किए हैं। वो यहाँ उसके दोनों सिन्स को मेंशन करता है। पहला मदर फ्लेम, वेगापंक एक ऐसा एनर्जी सोर्स बनाना चाहता था जो कि कभी खत्म ना हो, एक सन की तरह, जिसके लिए उसने मदर फ्लेम को क्रिएट किया, पर अब ऐसा करना उसके लिए एक सिन बन चुका है।
उसने एक बेटर फ्यूचर के लिए मदर फ्लेम को क्रिएट किया था, पर वो जानता है कि वर्ल्ड गवर्नमेंट उसे किस तरह यूज कर रही है। उसका दूसरा सीन पोनी क्लिप्स की स्टडी करना। वो मेंशन करता है पोनी क्लिप्स जो कि पूरे वर्ल्ड में फैले हुए हैं, उनको डिसाइफर करना गवर्नमेंट के द्वारा टैबू समझा जाता है, जो कि उसने किया और इसलिए वो उसे सिन समझता है। वो आगे बताता है कि उसने गवर्नमेंट के विरुद्ध जाकर उसकी स्टडी की, जिससे कि उसे void सेंचुरी आज से 900 और 800 साल के बीच में क्या हुआ था पता चला। हालांकि कई सारे सेलेस्टियल ड्रैगन्स वेगापंक के ब्रॉडकास्ट को रोकना चाहते हैं, क्योंकि वो नहीं चाहते कि वर्ल्ड को void सेंचुरी के बारे में पता चले। पर शेन शालरिया, जो कि शेन चार्लोस की यंगर सिस्टर है, को void सेंचुरी के बारे में कुछ भी नहीं पता। मतलब सेलेस्टियल ड्रैगन्स में भी कुछ ऐसे सेलेस्टियल ड्रैगन्स है जिन्हें अभी तक void सेंचुरी के बारे में नहीं बताया गया है। हमें ईमू को भी दिखाया जाता है जो कि वेगापंक के मैसेज को सुन रहा है। वेगापंक आगे मेंशन करता है कि पोनी क्लिप्स को डिसाइफर करने में ओहारा के आर्कोलॉजिस्ट के डॉक्यूमेंट्स ने उसकी बहुत हेल्प की है। वह void सेंचुरी के बारे में जितना जान सकता था जाना, और उसे इस बात का कोई रिग्रेट नहीं है। हालांकि इतनी रिसर्च करने के बाद भी वो void सेंचुरी के बारे में काफी कम जानता है। वो बताता है कि 900 साल पहले एक एडवांस किंगडम में एक फिगर पैदा हुआ था जो कि एल्बाफ की कहानियों में फेमस sun god nika की तरह अपनी बॉडी को स्ट्रेच करके फाइट करता था, जिसका नाम JOYBOY था, और वो पहला पर्सन था जो पायरेट बना। JOYBOY के FIRST PIRATE बनने के अलावा अभी तक वेगापंक ने void सेंचुरी के बारे में जितना भी बताया वो कहीं ना कहीं सीरीज में पहले ही मेंशन किया जा चुका है। पर यह बात इंटरेस्टिंग है कि JOYBOY FIRST PIRATE बना। पायरेट बनने का मतलब है कि वर्ल्ड गवर्नमेंट से फ्रीडम, और जैसा कि हम जानते हैं कि JOYBOY एडवांस किंगडम से पायरेट हुआ, जिसने कि आगे चलकर 20 नेशन से फाइट की, जिसके बाद वो किंगडम डिस्ट्रॉय हो गया। पर उस एडवांस किंगडम में JOYBOY के साथ ऐसा क्या हुआ कि उसे किंगडम की गवर्नमेंट से और या फिर रूलर से भाग के पायरेट बनना पड़ा। पायरेट बनने के बाद वो पूरा वर्ल्ड घूमा। वो फिशमैन आइलैंड गया, हो सकता है कि वो एल्बास्ता भी गया हो, और वो एल्बाफ भी गया, जहाँ पर उसने एल्बाफ के लोगों की हेल्प की होगी। तभी एल्बाफ में उसे एज अ गॉड देखा जाता है। हो सकता है कि हमें नेक्स्ट चैप्टर में उस ANCIENT KINGDOM का नाम जानने को मिले, जो कि काफी कुछ रिवील कर देगा। प्रोफेसर क्लोवर उस किंगडम का नाम जानता था और वेगापंक की रिसर्च उससे भी आगे है, तो ये कंफर्म है कि वो नेक्स्ट चैप्टर में उस एडवांस किंगडम का नाम रिवील करे। पर ओडा वेगापंक के द्वारा हमें कितना बताने वाला है, ऑब्वियसली वो हमें सब कुछ तो नहीं बताएगा, स्पेशली One Piece के बारे में, क्योंकि अगर वेगापंक ने One Piece के बारे में बताया तो हो सकता है कि Luffy One Piece चेज ही ना करे। ऐसा लगता है कि ब्रॉडकास्टिंग स्नेल को ढूंढ ही लिया जाएगा। हो सकता है कि वेगापंक ने ब्रॉडकास्टिंग स्नेल को जायंट रोबोट में छुपाया हो, क्योंकि एगेटार की शुरुआत में हम वेगापंक को जायंट रोबोट में फंसा हुआ देखते हैं, और ये मैसेज भी कुछ दिन पहले ही रिकॉर्ड किया गया है, तो हो सकता है कि वेगापंक रिकॉर्डिंग के बाद उसे जायंट रोबोट में छुपा रहा हो और वहीं वो लूफी से मिला। पर अब जायंट रोबोट भी लूफी और वर्करी के पास आ रहा है, जिस पर कई मरीन सोल्जर्स अटैक कर रहे हैं, पर उस पर उसका कोई असर नहीं हो रहा है। जायंट और लूफी भी वर्करी से एस्केप कर रहे हैं। वर्करी उनका पीछा कर रहा है, जिसमें से फायर निकल रही है। luffy gear 5 में फिर से वर्करी पर अटैक करता है। वो कहता है कि ये पंच वर्करी पे पक्का वर्क करेगा, पर इस पंच से भी वर्करी को कुछ नहीं होता, बल्कि उल्टा लूफी को पेन होने लगता है, जिसे देखकर जायंट और लूफी दोनों हंस रहे हैं। और वहीं लेवल फेस पर थाउजेंड सनी मूव हो रही है। बेसिकली थाउजेंड सनी जिस क्लाउड पर है वो मूव हो रहा है, जो कि नामी के ग्रुप को सी के पास ले जा रहा है, जहां से वो सी में एंटर कर पाएंगे। और ये काम किया है एडिसन ने, जो कि लास्ट चैप्टर में लेव फेस की डिफेंस सिस्टम को पार करके कुछ करने वाला था। वो एगहेड के क्लाउड्स को मूव कर रहा है ताकि वो स्ट्रॉ हैट्स को सेव कर पाए, जिसका मतलब एडिसन भी स्ट्रॉ हैट के क्रू को ज्वाइन नहीं करने वाला। सिर्फ लिलिथ, एटलस और पॉसिबली स्टेला ही है जो कि स्ट्रॉ हैट क्रू को ज्वाइन करने वाले हैं। नामी का ग्रुप भी सी के पास पहुंचने वाला है, सिर्फ zoro और जिनमे का उन्हें ज्वाइन करना बाकी है। बोनी का ग्रुप भी जायंट्स के साथ सी के पास ही है और स्ट्रॉ हैट लूफी और जायंट्स भी शिप के पास पहुंची जाएंगे। हो सकता है कि जायंट रोबोट और ब्रॉडकास्टिंग स्नेल 5 एल्डर्स का ध्यान खींच ले और स्ट्रॉ हैट मौके का फायदा उठाते हुए एगहेड से एस्केप हो जाए। This is it for today guys, this is Manga-Sama, peace.